वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोग एक बात जान लें, ठीक से समझ लें कि मेरी मेंस की कोई भी कोचिंग नहीं है, ठीक है। तो ना मेरे यहाँ कोई बैच है, बैच है मेंस का। मैं जितनी भी बातें इस वीडियो में करूँगा सब कुछ एनालिसिस वाली करूँगा। पहले आप दो मिनट मेरे साथ जुड़े रहिए, आपको सत्य का ज्ञान होता रहे। यहाँ से देखते हैं, ये रहा गुरुजी चरण स्पर्श, ये सत्यम है। इन्होंने एक महीने वाला बैच ज्वाइन किया, करंट जी के प्लस जो स्पेशल बैच चल रहा है। आप महान हैं और अंतर्यामी हैं, एकदम सटीक पढ़ाया और वही आया। आपके द्वार से कोई भी खाली हाथ नहीं जाएगा। UPPSC PRE में बहुत सारे नोट्स आए हैं, बहुत सारे आपके प्रश्न नोट्स से आए हैं, काफ़ी घुमा के पूछा गया है, ट्रिक ने मदद की है। सर ये तो बता सकते हैं बट शायद पचानवे से सौ, ये गलत है ऋतुराज भैया अपने हिसाब से कह रहे हैं। सर कट ऑफ क्वेश्चन बता दीजिए आगे। और गर्ल्स का बताइए, 118 क्वेश्चन किए हैं। आगे चलते हैं, अभी मैं पहुंचा ही नहीं था, एक्चुअली मेरा बहुत दूर गया था सेंटर, तो मैं पहुंचा ही नहीं था। मेरिट भी बताता हूं मैं आपको, इसके अलावा भी आज आपका देखिए सी सेट भी चेक कर लेना। ये हैं औरैया से रविंद्र सिंह भाई, आपके पढ़ाए हुए बहुत से क्वेश्चन हू बहू आए हैं। इवन जाको चेक बार बार फंस जाता है, जाको चेक गणराज्य बताने वाला। इसके अलावा जैन वाली जो स्टैचू ऑफ पीस है, मुझे लगता है ये दो प्रश्न मैंने ही स्पेशल कराए थे, स्टैचू ऑफ पीस को स्पेशली राजस्थान से जोड़ के, क्योंकि मोदी जी गए थे इसीलिए मैंने इंपॉर्टेंट बताई थी। और ट्रिक से उसका चेक गणराज्य वाला फ्रांस फ्रेंच ओपन का स्पेशली बताया था कि यही आएगा। चलिए, एक तो यह है कि इन सभी लोगों को एक फीस में डिस्काउंट करवा दिया है मैंने। दूसरी बात आगे देखते हैं, ये सचिन भैया एसपी ऑफिस में काम करते हैं हाथरस में। सर आपका सभी नोट्स केवल सात दिन पढ़े, पाँच छः प्रश्न सात दिन में मिल गए, अंतिम सात दिन में एक साथ तैयारी की जाए तो नंबर आना निश्चित है। अब आप पूरी पढ़ लेना, ऐसा ही बन जाएंगे। ये हैं एक और स्टूडेंट, तिरानवे क्वेश्चंस बन रहे हैं काट पीट के, नब्बे प्रश्न बता रही हैं कि फंस गए हैं। सुपर टेट में थोड़ा डिस्काउंट दिलवाएंगे भाई, करवाएंगे। आकाश भैया लगातार तीन साल से मेंस लिख रहे हैं हमारे यहीं से, बहुत बहुत धन्यवाद आकाश भाई। सब आरएमयू की वजह से संभव हुआ है, मज़ा आ गया सर। आकाश संविधान का क्लास ली थी सबसे पहले इन्होंने, बाकी के बाद ये फिर हमसे जुड़ गए। ये इसलिए ज़रूरी है कि इन लोगों के नंबर जब ये तीन तीन साल से लगातार तैयारी करके तब इतना स्कोर कर रहे हैं नब्बे प्लस, तो मैं बताऊंगा मेरिट R O R O के लिए गाइडलाइन सर बिल्कुल आज शुरू से, आज शाम से शुरू हो जाएंगी, गारंटी वाला बैच। एक और कैंडिडेट है हमारे यहाँ से, इक्यानवे आ रहे हैं। ये सब मेंस लिखेंगे, ये सब मेंस लिखेंगे। नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ आपके आप कॉल कर लीजिए। एक महीने का special batch R O R O के लिए चल रहा है दो हज़ार रुपये में। किसी को कोई पैसे की प्रॉब्लम हो तो बताइएगा। देखिए पहले डाटा कलेक्ट कीजिए, छः लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ तिहत्तर, छः लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ तिहत्तर रजिस्ट्रेशन हुए थे UPPSC के लिए। इसमें से फोर्टी सिक्स में एक्यूरेट डिजिट बताता हूँ आपको, तीन लाख इक्कीस हज़ार जीरो तिरसठ। अभी कहानी और भी है, तीन लाख इक्कीस हज़ार पेपर में बैठे हैं, इसमें से एक डेढ़ हज़ार बच्चे भाग गए थे, फर्स्ट सेकंड पेपर में बैठे ही नहीं है। आप भी देखना एक आध गायब हुआ होगा, हुआ हो तो बताइएगा। मेरिट बताऊंगा इसी में, और यही रहेगी, लिख के रख लो। ऊँट भी आएगा पहाड़ के नीचे, क्या कारण है इस बात का, एनालिसिस समझिए आप। गारंटी का मतलब गारंटी होती है, प्रश्न ऐसे ही नहीं फंस गए, फीस किसी की ऐसे ही ज़्यादा नहीं है, वो एक महीने के दो हज़ार ले रहा है तो कुछ ना कुछ विशेष बात होगी, वरना किसी की दुकानदारी नहीं चल रही। बहुत सारे यूट्यूबर हैं, आगे समझिएगा। सी सेट, सी सेट आप लोग बताइएगा ये यार कहाँ से बनाया था पेपर, आप ईमानदारी से बताइएगा। पहली बार में तैंतीस कर पाए थे एक्यूरेट, जिनका उत्तर बताओगे ये तैंतीस मेरे सही हो गए एक राउंड में। आप लोग बताइएगा ज़रूर सी सेट की क्या हालात थे। लाइव हुआ था मैं अभी, तो मैंने 90 प्लस माइनस टू मेरिट बताई है जनरल की, ठीक है। अभी दो चीज़ें और भी हैं, पद बढ़ेंगे, पद अगर 100 पद भी बढ़ते हैं तो ये 88, 87 पे पहुंच जाएगा जनरल। 100 पद भी इंक्रीज, ये कोशिश की जा रही है कि कुल पद छः सौ हो सकते हैं, ये पूरी उम्मीद है। इसके अलावा 31 जिलों में एग्ज़ाम हुआ है। अब कहानी समझते हैं, जो लोग बाहर बैठे रहते हैं, मठाधीश जो होते हैं, उन्हें क्या लगता है कि पेपर अंदर ही दे रहे हैं वो, तो पेपर सरल लगेगा। पेपर बिल्कुल सरल नहीं है, टफ पेपर है। केवल मैंने पूरा हिसाब लगाया तो 22 प्रश्न मुझे मिले थे जो सरल कहे जा सकते हैं। 22 क्वेश्चंस थे जिन्हें पढ़ने के बाद आप लोग कह देंगे यार ये तो मुझ पे आता है, अबे इससे एग्ज़ाम पास थोड़ी नहीं हो रहा, इससे मेरिट 22 प्रश्न से मेरिट बन रही है। मैं ये मान लूँ कि आप अल्बर्ट आइंस्टाइन, बड़ा नाम बढ़िया रखा है मैंने आप लोगों का, तो 30 प्रश्न आपने एक्यूरेट किए, 30 अपॉन थर्टी आपको पता था। जब पहले पता था तो काहे गलती किया रे बे। चलिए तीस अपॉन तीस किए तो ये 30 प्रश्न आपके 30 नंबर बिना काटे हुए दे दिए। अब बचते हैं 120 प्रश्न। 120 में से इसको तीन बार डिवाइड करो, 30, 60 और 30। ये था टफेस्ट मोड, ये मॉडरेट मोड और ये इजी के नज़दीक ही हैं, ठीक है। तो मैं ये मान लेता हूँ इनमें से आप में दो में गड़बड़ी थी आपकी, तो यहाँ आपकी 80% एक्यूरेसी है, इसमें 80% एक्यूरेसी है, तो 24 प्रश्न आपने और सही कर दिए हैं, 24 सही कर दिए, 80 अस्सी प्रतिशत थर्टी में से तो ट्वेंटी फोर स्कोर हो गया और छः गलत भी हो गए अब। छः गलत भी हो गए। यहाँ जो आपकी एक्यूरेसी है साठ में, सिक्सटी में, ये एक्यूरेसी सेवेंटी परसेंट है। दस में से सात सही करते हैं आप और तीन गलत भी होते हैं, ये कोई बहुत बड़ी बात इसमें नहीं है। तो अब आपके फोर्टी टू क्वेश्चंस और सही हो जाते हैं। फोर्टी टू काट लेता हूँ, ये यहाँ से पहन लेता हूँ। फोर्टी टू ये थे और थर्टी एक थे आपके पास और चौबीस नंबर एक थे, जबकि माइनस वाली संख्या एक जगह हो गई है अठारह और एक जगह छः। ये स्कोर बैठता है नाइन्टी सिक्स। अभी तीस प्रश्न हमारे पास ड्यू हैं, ठीक है। नाइन्टी सिक्स प्लस यहाँ गलतों की संख्या हो गई है चौबीस। अब आपके पास आठ प्रश्न इसमें से घटाएंगे तो एट्टी एट स्कोर बढ़ता है, एट्टी एट काट पीट के एट्टी एट। अब तीस प्रश्न और बचे थे, इनमें से दस सबने छोड़े हैं, मैंने ये माना इनमें से दस सबने छोड़ दिए हैं। अब बचते हैं बीस प्रश्न, इसमें एक्यूरेसी आपकी चालीस परसेंट रहेगी, ये नहीं आप फिफ्टी परसेंट कर दें, इसमें नहीं रहेगी। आठ सही होंगे और दस गलत होंगे अप्रॉक्स, तो आठ तीन प्रश्न और आते पाँच। ये नाइन्टी थ्री जो है, नाइन्टी थ्री टू नाइन्टी फाइव, ये टॉपर्स वाले नंबर हैं। एक आध कोई टॉपर्स अगर सौ बच्चे आप कहें कि सौ के ऊपर स्कोर कर रहे हैं तो चलेगा, कोई बड़ी बात नहीं है। जितने भी बोल रहे हैं वहाँ कमेंट में गप मार रहे हैं, एक बार मार्कशीट मंगा लो, उनकी बुकलेट मंगा लो, आंसर बुकलेट, पता लग जाएगा, पोल खुल जाएगी। और घर जब अंदर बैठे थे ना तो एक सौ दस ही बता रहे थे, काट पीट के एक सौ दस आ रहे हैं, बाहर आते हुए सौ रह गए, कमेंट में सौ रह गए, और कल परसों आ जाएगी जब तो सतानवे रह जाएंगे, फिर पिचासी बचेंगे, फिर अस्सी, पता नहीं मेंस लिखा है कि नहीं लिखा है, ये भी पता लग जाएगा। अब मेरे हिसाब से जो जनरल की CUT OFF है, पद बढ़ने के बाद अगर पद सौ पद इंक्रीज हो जाते हैं, एक थोड़ा तीन गुना और बढ़ गए हैं तो थोड़ी और, तो आप ये मान के चलिए 85 प्लस माइनस टू है जनरल की CUT OFF है ये जनरल बच्चों की। और 80 वाले की कहानी ये है, आप एससी कैटेगरी के हैं तो 80 तक आपका हो जाएगा, 80 से नीचे एसटी में भी हो सकता है। महिलाएं आप ये याद रखें कि इनकी इनकी मेरिट लगभग 83 रहेगी पद अगर बढ़ते हैं तो, नहीं तो 85 86 है महिलाओं की। तो आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है। एक टेलीग्राम वाला ग्रुप का लिंक दे रहा हूँ मैं डिस्क्रिप्शन में, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए। रेस्पॉन्स मैंने आपको दिखाई दिया है। अब क्या एक एक प्रश्न के क्या सबूत दूं कि पंद्रह दिन में जो कराया उसी से तीस प्रश्न मिल रहे हैं, ये क्या सबूत दूं मैं आप लोगों को? मेरे बच्चे अपने आप बोल देंगे, मेरे बच्चे मैंने तुमसे कहा था युद्ध भूमि में युद्ध होने से पहले मरुभूमि में खेलना पड़ता है, मनोभूमि में खेलना पड़ता है। चलिए हैव ए नाइस डे, सभी से विदा लेता हूँ। आप सभी लोग मेंस की तैयारी कीजिए, सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। Have a nice day, bye.